एलो फ्रेंज वेल्कम बेक टो ओवर चैनल तो कैसे हो आप सब लोग आई होप आप सब लोग बहुत अच्छों गया तो फ्रेंज मैं आ गया हूं एक और नए वीडियो लेकर एक नए टॉपिक के साथ आज की वीडियो टॉपिक होने वाला जो की इस जनरेशन में बहुत ही लोगों के लिए क्योंकि आज की वीडियो का टॉपिक है पेट का बन करना मतलब लोग बेली फेट के लिए लेकर आया हूं क्योंकि आज की जनरेशन में आपने दिखा हूं चोटी चोटी बच्चों के पेट बहार निकल आता है तो दोस्तों बहुत बड़ी प्रोब्लम है इसको ठीक करने के लिए मैं एक्राइज आया हूं तो फ्रेंट्स ये एक्राइज करेंगे तो आपकी जो लोग बेली फेट है उसपर बहुत जयाता है युटिक्प्लार नौर्मल एक्राइज है लेकि लोग बेलेट है बहुत मुष्किल चंश्व होता है तो उसके लिए मे प्रस्ट एक्साइज में क्या करना है आपको कुछ इस तरीके से लेट जाना है और फिर आपको पैरोगों दोनों पैरोगों एक साथ उठाना है और फिर होल्ट रखना है कुछ इस तरीके से फिर थोड़ा उपर लागे होल्ड रखना है फिर ओर उपर टेन टेन सेकंड होल्ड रखना है आपको तीन जगे है फिर निचे लादे टाइम भी होल्ड फिर रिलेक्स इस एक्साइज से आपके लोवर बैली फैट पे बहुत अच्छी तरीके से पोर्स पड़ेगा और वहांका फैट बर्न होना जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो जाएगा आप इस एक्साइज को फ्रोपर तरीके से करते हैं तो आपको जितना आप अपने तरेटों कि आपको अपने हिसाब से लगा सकते हैं कि तीन न only ? मतलब कि तीन बार आपको करना है औरतीन लगाने है मतलब कि यह अब नेग्स टेक् साइज में आपको क्या चाहिए से करना है आपको इस तरीके से नीचे बैठ कर फिर और आपको यह श्तरीक hedge कर लेना और फिर पेरों क्यों तरीके से कुछ इस तरीके से और फिर लास्ट में बोड रखना है इसको 10 सेगंड के लिए इसमें आपको 20 रिपिटेशन लगाने हो और 3-4 सेट लगाने हैं यह सबसे अच्छी एक्सराइज है अभी तक की जो की लोड बेली फैट के लिए फैट को बर्न करने के लिए है इसके आपको 20 रिपिटेशन लगाने हो तीज़े जाए लगाने और लास्ट में जो लास्ट रिपिटेशन होगा उसमें आपको इसको 10 सेगंड होल्ड कर गर रखना है तो यह होगा आपकी शेकंड एक्साइज आपको 25 से 30 रिपिटेशन लगाने होगा है तो आपको इसके आपको 25 से 30 रिपिटेशन लगाने है और लगाने है इससे आपका लोवर पेट परतिशाथ कम हो जाएगा अगर आप इन तीन एक्साइज को करते हैं तो फ्रेंड्स इनको आप 15 से 20 दिन करेंगे तो आपको असर पढ़ना लग जाएगा आपके लोवर बेली फेट पर आपका जो पेट भार की तरफ निकला हुआ था वो अंदर हो जाएगा तो फ्रेंड्स यह जो प्रोब्लम है जो कि इस जनरेशन में हर किसी के मतलब आपको दस बंदों में से एक बंदे के आराम आपको देखने के मिल जाएगी तो इसको ठीक करें एक्साइज करें जो बच्चें वो गेम खेलें इससे कि कि उनकी ये प्रोब्लम ना हो फ्रेंज न में तो फरेंज, यह एक्साइज कर अगर आप अपनी लओर बेलीपटो कम कर सकते हैं तो फ्रेंज वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को प्रेस कर ना भूले क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी फिरेल वीडियो अपलोड होती रहती है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुचे तब तक के लिए टेक के और एकसाइज करें वीडियो को एन तक देखने के लिए थैंक्यू कुरुबची